अठहत्तर लाख लोगों को बड़ी राहत। देश के किसी भी बैंक में अगर लेते हैं पेंशन तो जान ले अभी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, देश भर के 78 लाख से ज़्यादा ईपीएस 95 के तहत कवर्ड पेंशन धारकों के लिए एक राहत भरी खबर निकल के आई है। श्रम मंत्री मनसुख मांडविया ने बुधवार को घोषणा की है एक जनवरी 2025 से ईपीएस 95 के तहत कवर्ड पेंशन धारकों के लिए ये नई सुविधा शुरू की गई है। अगर आप भी ईपीएस 95 के तहत कवर्ड हैं या फिर आपके परिवार में कोई है तो वीडियो ध्यान से देखें और वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आखिर क्या यहाँ पर घोषणा की गई है। तो दोस्तों, श्रम मंत्री मनसुख मांडविया ने बुधवार को घोषणा की कि 1 जनवरी 2025 से ईपीएस 95 के पेंशन धारक देश के किसी भी कोने में किसी भी बैंक की किसी भी शाखा से पेंशन पा सकते हैं। मांडविया ने कहा कि भविष्य निधि संगठन की पेंशन योजना के दायरे में आने वाले पेंशन भोगी जनवरी से किसी भी बैंक या उसकी शाखा से पेंशन ले सकेंगे। श्रम मंत्रालय ने बयान में कहा कि मांडविया ने कर्मचारी पेंशन योजना 1995 के लिए एक केंद्रीकृत पेंशन भुगतान प्रणाली सीपीपीएस के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और वह ईपीएफओ के शीर्ष निर्णय लेने वाले निकाय केंद्रीय न्यासी बोर्ड के चेयरपर्सन भी हैं। बयान के अनुसार केंद्रीकृत पेंशन भुगतान व्यवस्था से पूरे देश में किसी भी बैंक या किसी भी शाखा के माध्यम से पेंशन का वितरण हो सकेगा। मंत्री ने कहा, सीपीपीएस की मंजूरी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के आधुनिकीकरण की दिशा में मील का पत्थर है। इसके तहत पेंशन धारक देश में कहीं भी किसी भी शाखा में किसी भी बैंक में पेंशन प्राप्त कर सकेंगे और यह पहल लंबे समय से चली आ रही पेंशन धारकों की समाधान समस्याओं का समाधान करती है। यह व्यवस्था एक निर्बाध और कुशल वितरण प्रणाली सुनिश्चित करती है। मांडविया ने कहा, ये ईपीएफओ को अपने सदस्यों पेंशन धारकों की जरूरतों को बेहतर ढंग से पूरा करने के लिए अधिक मजबूत, उत्तरदायी और तकनीक सक्षम संगठन में बदलने के हमारे प्रयासों की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। केंद्रीकृत पेंशन भुगतान प्रणाली से ईपीएफओ के 78 लाख से अधिक ईपीएस 95 पेंशन धारकों को लाभ होने की उम्मीद है। केंद्रीकृत प्रणाली पेंशन भुगतान आदेश पीपीओ को एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय में स्थानांतरित करने की आवश्यकता के बिना पूरे देश में पेंशन का निर्बाध वितरण सुनिश्चित करेगी। ये उन पेंशन धारकों के लिए बड़ी राहत होगी जो सेवानिवृत्ति के बाद अपने गृह नगर चले जाते हैं।
पेंशन धारकों को पेंशन शुरू होने के समय सत्यापन के लिए बैंक शाखा में जाने की ज़रूरत नहीं होगी और भुगतान जारी होने पर तुरंत जमा कर दिया जाएगा। इसके साथ ही ईपीएफओ को उम्मीद है कि नई प्रणाली से पेंशन वितरण लागत में महत्वपूर्ण कमी आएगी। ईपीएफओ की ये सुविधा 1 जनवरी 2025 से ईपीएफओ की चल रही सूचना प्रौद्योगिकी आधुनिकीकरण परियोजना केंद्रीकृत आई IT युक्त प्रणाली के हिस्से के रूप में शुरू की जाएगी। अगले चरण में सीपीपीएस आधार आधारित भुगतान प्रणाली यानी कि एबीपीएस में एक सुचारू परिवर्तन लाएगी। तो भारत सरकार की इस नई योजना के बारे में आपका क्या कहना है? वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।